तो दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ pake hue kele से बनने वाले एक यूनिक नाश्ते की रेसिपी जो आपके बच्चों के साथ आपको भी बहुत पसंद आने वाली है। और ये रेसिपी आपके घर में रखे हुए कुछ गिने चुने इंग्रेडिएंट से ही बनकर तैयार हो जाते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। Hello everyone, welcome back to my channel mom's kitchen by Nishi. कैसे हैं आप लोग? I hope सभी अच्छे ही होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो हमारे साथ क्या होता है, हमारे घर में केले आ जाते हैं और वो रखे रखे कभी कभी काले पड़ जाते हैं और उन्हें कोई खाना पसंद नहीं करता है। तब हम उसे क्या करें, तो आज उन्हीं केलों से हम एक यूनिक सी रेसिपी बनाकर दिखाएंगे आपको। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम मिक्सर जार लेंगे, उसमें हम केले को छील लेंगे और इन्हें मोटे-मोटे टुकड़े करके काट के इसमें डाल देंगे। इसमें बारीक टुकड़े करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमें इन सबको ब्लेंड ही करना है। हमने केले ले लिए, दो केले या तीन केले आप इसमें ले सकते हैं आराम से। उसके बाद हम एक कटोरी लेंगे, उसी कटोरी से हमें सब कुछ डालना है इसमें। तो एक कटोरी हमने यहाँ पे आटा लिया है, आप चाहे तो यहाँ आधा कटोरी आटा और आधा कटोरी मैदा भी ले सकते हैं, ये आपके चॉइस के ऊपर डिपेंड करता है। मैंने तो यहाँ आटा ही लिया है। अब हम उसी कटोरी से हाफ कटोरी से थोड़ी कम पिसी हुई चीनी लेंगे। पिसी हुई चीनी जब हम डालते हैं इसमें तो ये सब अच्छे से ब्लेंड हो जाते हैं और चीनी के दाने नहीं रहते हैं। चीनी डाल दिया हमने। अब हम इसमें थोड़े से फ्लेवर के लिए इलायची का पाउडर ऐड करेंगे। आप चाहे तो इसमें कोई सा भी एसेंस भी डाल सकते हैं। अब हम इसी कटोरी से एक कटोरी फुल क्रीम दूध लेंगे, मलाई वाला दूध, और इसमें अपने आवश्यकता के अनुसार इसमें ऐड करेंगे और इन सबको एक अच्छा सा मिक्सचर तैयार कर लेंगे। देखिए हमारी मिक्सचर तैयार हो चुकी है और हमें इसी कंसिस्टेंसी में ये घोल तैयार करके रेडी कर लेना है। अब हमें क्या करना है, अब हम एक ब्रेड लेंगे। अब उनके चारों साइड्स को हम कट कर लेंगे। आप चाहे तो उन्हें कट कर सकते हैं और नहीं भी कट करेंगे तो इन्हें बहुत ऐसे भी आप खाएंगे तो उन्हें अच्छा ही लगेगा, लेकिन हमारे बच्चे खाएंगे तो उन्हें थोड़ा सा कट करके देंगे तो वो अच्छे से खा लेंगे। हमने चारों साइड्स को कट कर दिया है। अब हम इसे बीच में से ट्रायंगल कट करेंगे जिससे ये थोड़े देखने में अच्छे लगेंगे। अब हम क्या कर रहे हैं, इसे ट्रायंगल कट कर लेते हैं।
अब हम इस ब्रेड के ऊपर जैम लगाएंगे। मैंने यहाँ पे मिक्स फ्रूट जैम का यूज़ किया है, आप चाहे तो कोई सा ही फ्लेवर का जैम लगा सकते हैं। अब हम इसके ऊपर एक और ब्रेड की स्लाइस रख देंगे और एक सैंडविच की तरह इसे रेडी कर देंगे। उसके बाद हम गैस पे एक कढ़ाई को गर्म करेंगे। कढ़ाई हमारी गर्म हो चुकी है। अब हम उसमें ऑयल ऐड करेंगे, लेकिन हमें ऑयल ज़्यादा ऐड नहीं करना है क्योंकि हमें इन जो सैंडविच बनाया है उसे डीप फ्राई नहीं करना है, शैलो फ्राई ही करना है। अब हम अपने एक सैंडविच को उठाएंगे उसे हम अपनी जो मिक्सचर घोल बनाई थी ना, उसमें अच्छे से चारों तरफ से उसमें डिप करेंगे, जैसे हमारी अच्छी सी कोटिंग हो जाए इस घोल की। उसके बाद हम इसी ब्रेड को ब्रेड क्रम में लपेटेंगे चारों तरफ से। इसे भी अच्छे से लपेट लेंगे, अच्छे से कोटिंग कर लेंगे हम अपने ब्रेड को। अब हम इस ब्रेड को जो हमारा ऑयल गर्म हो चुका है कढ़ाई में डाल देंगे। इसी तरह हम अपनी दूसरी ब्रेड की भी तैयार कर लेंगे और उसे भी कढ़ाई में डाल देंगे। अब हम इन जो सैंडविच बना रहे हैं उसे धीरे-धीरे दोनों तरफ से अच्छी तरह से पकाएंगे और इसे स्लो टू मीडियम फ्लेम में ही पकाना है, हाई फ्लेम में नहीं पकाना है, जिससे कि हमारी ये ब्रेड अच्छे से क्रिस्पी हो जाए अंदर तक। देखिए हमारी ब्रेड बनकर बिल्कुल रेडी हो चुकी है। अब हम एक दूसरा तरीका बना बताते हैं आपको। हम कढ़ाई में से ऑयल हटा दिए हैं सारा, थोड़ा सा तेल रखेंगे और सिर्फ छोटी-छोटी पैनकेक बनाएंगे उसी घोल के और इसे थोड़ा सा फैला देंगे। इस तरह हमारा एक दूसरा नाश्ता भी बनकर तैयार हो जाएगा। जिसे ब्रेड नहीं खाना है वो आप ऐसे भी पैनकेक बना के खिला सकते हैं बच्चों को। अब हम इसे दूसरी तरफ से भी अच्छे से पलट देंगे और हमारा ये पैनकेक बन, बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है। देखिए हमारी ये ब्रेड के सैंडविच, वो भी मीठे वाले सैंडविच बनकर बिल्कुल रेडी हैं और ये केले के साथ बने हैं तो वो हेल्दी भी होंगे। अब हम इन जो सैंडविच बनाए हैं इसे बीच में से कट करके दिखाते हैं। इनके बीच में से कितना अच्छा सा ये कलर दिखेगा, देखिए आप। ये कितने क्रिस्पी लग रहे हैं देखने में। देखने में इतने क्रिस्पी हैं तो खाने में तो क्या ही बताऊं मैं। देखिए और ये पैनकेक जो मैंने बनाया है वो भी ठंडे हो चुके हैं और ये कितने सॉफ्ट और मुलायम है। अगर आप ट्रैवलिंग पे जा रहे हैं तो अपने बच्चों के लिए इसे बना के रख सकते हैं, क्योंकि ये ठंडे होने के बाद भी बहुत टेस्टी लगते हैं खाने में। हमारी ये pake हुए केले से बनी हुई एक नाश्ते की रेसिपी बनकर बिल्कुल रेडी है। और अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, और मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं इसी तरह की वीडियो आपके लिए लाती रहूँगी। मिलती हूँ अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।